देखिए, चिराग पासवान जी का जहां तक बात है तो मैं तो यही कहना चाहता हूं कि चिराग पासवान जी अब बिहार के राजनीति से वो बिल्कुल आउट की तरफ हो गए। इनका जो भी होता है, किसी के साथ भी रहते थे तो इनका ईमानदारी के साथ किसी के साथ व्यवहार नहीं, हमेशा दोहरीकरण की नीति पर चलते थे। तो दोहरीकरण की नीति पर चलने वाला व्यक्ति मैं समझता हूँ कि ज़्यादा दिन तक सफल नहीं होता है, उसका पर्दाफाश होता है और उसका अंत में समाप्ति होता है, जो आप समाप्ति का कगार पर पहुँच चुके हैं। ये पशुपति Paras जी जो भी कर रहे हैं वो अभी तो हम लोग देख रहे हैं कि राष्ट्रीय अध्यक्ष वही हैं।
उमेश कुशवाहा जी आपके क्षेत्र में पहुंचे हैं, किस तरह का उत्साह है?
देखिए, हम लोग <clears throat> Patna से चल करके आए हैं, प्रदेश महासचिव हैं।
जी।
यहाँ पे हम लोग अभी सीमांचल के दौरा पे आए हैं, चार दिवसीय दौरा पे आए हैं।
जी।
हम लोगों को आने का मुख्य उद्देश्य ये है कि संगठन मेरा जो है और मजबूत कैसे बने, सशक्त बने, धारदार बने।
जी।
हमारे प्रदेश अध्यक्ष उमेश कुशवाहा जी इसके लिए निरंतर प्रयत्नशील हैं।
जी।
साथ ही बिहार सरकार द्वारा जो भी कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं उसको जन जन तक, घर घर तक, जन जन तक पहुंचाना हम लोगों का उद्देश्य है।
जी।
हमारे प्रदेश अध्यक्ष जी ने, उमेश कुशवाहा जी ने तय किया है कि मैं एक काम को लगातार करते रहूंगा, मुख्यमंत्री जी के कार्यों को जन जन तक पहुंचाऊंगा, घर घर तक पहुंचाऊंगा और संगठन को बिल्कुल धारदार बनाऊंगा, सशक्त बनाऊंगा और मजबूत बनाऊंगा। आप देख सकते हैं पटना में जब भी हमारे प्रदेश अध्यक्ष रहते हैं तो रात के दस बजे दस बजे हो या सुबह के पाँच बजे हो, आप कभी भी जाइएगा उनसे मिल सकते हैं।
जी। जी।
लेकिन आप आगे पीछे की बात मैं नहीं कर रहा हूँ, लेकिन जब से हमारे प्रदेश अध्यक्ष उमेश कुशवाहा जी बने हैं, बिल्कुल कभी भी जाइए इनसे मिले मिल सकते हैं, बात कर सकते हैं, अपनी बातों को रख सकते हैं।
जी।
और ये हमारे सभी लोगों की बात, जितने भी स्थानीय लोग हैं, बिहार के कोई भी कार्यकर्ता लोग हैं, सारे लोगों की बात मुख्यमंत्री स्तर तक पहुंचाने का काम करते हैं और सकारात्मक रूप से पहुंचाते हैं और उसका एक निष्कर्ष भी निकलता है, उस पर पहल भी होता है, उसका एक सकारात्मक परिणाम भी आता है।
जी। पटना से आप लोग भी निकले हैं, चिराग पासवान भी निकले हैं।
जी
चिराग पासवान चुनाव में आप लोग के द्वारा, आपकी पार्टी के द्वारा लगातार आरोप लगाया जा गया है कि चिराग पासवान जी की उनकी पार्टी जो है चुनाव में नीतीश कुमार जी को डैमेज करने का काम किया।
हम्म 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 देखिए, चिराग पासवान जी का जहां तक बात है तो मैं तो यही कहना चाहता हूं कि चिराग पासवान जी अब बिहार के राजनीति से वो बिल्कुल आउट की तरफ हो गए हैं, बिहार की राजनीति से बिल्कुल आउट हो गए हैं।
जी।
आप आगे आने वाला समय में देखेंगे कि चिराग पासवान जी का बिहार में कोई नाम ही निशान नहीं रह जाएगा,
जी। जी। पूरा राजनीतिक अस्तित्व।
बिल्कुल राजनीतिक स्प्लाइट हो जाएगा इनका, बिल्कुल राजनीतिक समाप्ति की समाप्तिकरण की ओर इनका कदम है। इसलिए कि आप देख लीजिए कि इनका जो भी होता है, किसी के साथ भी रहते थे तो इनका ईमानदारी के साथ किसी के साथ व्यवहार नहीं, हमेशा दोहरीकरण की नीति पर चलते थे।
जी। जी।
तो दोहरीकरण की नीति पर चलने वाला व्यक्ति मैं समझता हूँ कि ज़्यादा दिन तक सफल नहीं होता है, उसका पर्दाफाश होता है और उसका अंत में समाप्ति होता है, जो आप समाप्ति का कगार पर पहुँच चुके हैं।
चाचा उनके लोजपा अलग गुट बनाए, फिर आप लोगों ने समर्थन दिया,
हम्म।
देखिए, ये तो उनका माने आंतरिक मामला है, उनके चाचा जी का, लोजपा का ये आंतरिक मामला है।
कोशिश कर रहे हैं।
तो हम लोग ऐसा नहीं कि उनके चाचा जी को समर्थन कर रहे हैं चाहे कुछ कर रहे हैं, लेकिन हम लोग यही कह रहे हैं कि लोजपा का अंदरूनी मामला मामला है, उनके चाचा भतीजा की लड़ाई है। लेकिन मैं ये जानता हूँ कि पशुपति Paras जी जो भी कर रहे हैं, वो अभी तो हम लोग देख रहे हैं कि राष्ट्रीय अध्यक्ष वही हैं
जी, आपके जदयू कार्यालय के बाहर, आप महासचिव हैं इसलिए आपसे सवाल होता है, पटना में जदयू कार्यालय के बाहर पोस्टर लगा था नीतीश कुमार जी को धन्यवाद देते हुए पशुपति कुमार Paras जी के।
जी। तो मान लीजिए कि जदयू कार्यालय के बाहर किसी ने लगाया होगा तो हमारे दल ने थोड़े ही लगाया है, ये तो किसी भी किसी भी व्यक्ति ने लगा दिया।
कोई किसी भी किसी भी दल के लोग किसी भी दल के लोग आपके वहाँ जाकर के लगा सकते हैं दल के बाहर।
किसी भी दल के लोग, इससे वहाँ पे सड़क है, बात समझिए, कार्यालय के बाहर में सड़क है, तो सड़क पे तो कोई भी सभी जगह लगाते हैं बैनर, तो कोई भी लोग कहीं पर भी किसी दल का बैनर लगा देते हैं, इसमें कहाँ कोई आपत्ति है?
जी जी, मतलब प्रत्यक्ष रूप से साथ नहीं है।
लगा दिए तो लगा दिए, इसमें नहीं।
नहीं नहीं, ऐसे कैसे?
हम नहीं हम लोग को बताते हैं, हम लोग Paras जी के साथ जहाँ तक बात है तो Paras जी और चिराग जी का ये अंदरूनी मामला है, ये आंतरिक मामला है, लोजपा का मामला है।
जी जी जी
इसमें हम बिल्कुल हम लोग सिर्फ एक ही मकसद में लगे हुए हैं कि मेरा दल कैसे सशक्त बने, मेरा मजबूत कैसे बने, धारदार कैसे बने, ताकि आगे आने वाला विधानसभा जो चुनाव है, हम लोग पैंतालीस से भी है, एक सौ पैंतालीस का टारगेट पर हमारे माननीय प्रदेश अध्यक्ष उमेश कुशवाहा जी अभी यात्रा पर निकले हुए हैं।
जी
हम लोग एक सौ पैंतालीस सोच रहे हैं कि अगले विधानसभा चुनाव में हम लोग एक सौ पैंतालीस का भूमिका में कैसे रहेंगे और हमारा जो गठबंधन धर्म का जो पालन हो, उस सिर्फ माने इस तरह से मजबूत मेरा संगठन हो कि जैसे एक माने गठबंधन धर्म निभाने के लिए सिर्फ किसी को मंत्री, हम लोग इतना धारदार बनाना चाहते हैं अपने दल को
जी। जब बात आप ये कह रहे हैं कि धारदार बनाने की बात कर रहे हैं, जब चिराग पासवान जी ने पटकनी दिया तभी तो फिर निकले हैं बाहर, संगठन मजबूत कर रहे हैं।
देखिए, चिराग पासवान जी और एल जे पी के मामले में हमसे कुछ मत पूछिए। पूछना है हम जदयू के समर्पित माननीय सूबे के मुखिया नीतीश कुमार जी, माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष आर सी पी सर और माननीय प्रदेश अध्यक्ष उमेश सिंह कुशवाहा और जदयू पार्टी की बात करना है तो मुझसे कीजिए। एल जे पी की बात मैं करने का कहाँ से, मैं कौन होता हूँ? मैं जदयू के सिपाही हूँ, जदयू की चर्चा कर सकता
डैमेज तो की थी ना चुनाव में।
हूँ। देखिए, इस पर मैं क्या कहूँ, डैमेज करने से क्या होता है समझे, कुछ नहीं फर्क पड़ता है।
तो डैमेज करने से ये होता है कि आप संगठन को मजबूत करने की बात करें।
नहीं नहीं, इस पर मैं चर्चा करना नहीं चाहता हूँ। नहीं, हम एल जे पी पर चर्चा नहीं, JDU जनता दल यू की बात कीजिए।
अच्छा, क्या ज़रूरत हो जाता है कि जदयू पंद्रह साल से अधिक से सत्ता में है, अब फिर से संगठन को मजबूत करने की जरूरत हो रही है?
नहीं नहीं, ऐसी ऐसी कोई बात नहीं है। ये तो आप लोग पत्रकार बंधुओं लोग ऐसे कह रहे हैं, मगर आप तो जान ही रहे हैं कि बिहार में सब सही है और संगठन तो हमारा पहले से मजबूत है, क्योंकि
जी
और मजबूत मजबूत और मजबूत।
माननीय मुख्यमंत्री बिहार के विकासशील पुरुष है और उनसे बेहतर कोई मुख्यमंत्री है ही नहीं।
जी, संगठन इतना मजबूत है कि तैंतालीस सीट पर आके सिमट जाती है।
देखिए, अब एक बात बताइए, थोड़ी ऊंच नीच होती है। जहां तक तैंतालीस सीट की आप बात कर रहे हैं, इस बात को मैं मानता हूं, मगर ऐसा आ, ये कहना भी नहीं है कि कि थोड़ी बहुत ऊंच नीच की जहाँ तक बात है, इससे ज़्यादा मैं इस विषय पर ज़्यादा चर्चा करूंगा नहीं।
जी
ऊंच नीच हो गई, अरे होती है। फिर संगठन मजबूत की बात है, बिहार में बेहतर विकास हो ही रहा है। तैंतालीस से दो सौ तैंतालीस पे जाएंगे, सॉरी तैंतालीस से पूर्ण बहुमत में जाएंगे, हाँ एकदम जाएंगे।
तैंतालीस से दो सौ तैंतालीस पूर्ण बहुमत पे जाएंगे। चलिए, जरूर Bharat Live को।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह बिहार के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।